जय श्री कृष्णा। आप सभी का आपके अपने चैनल Samriddhi में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे सावन की शिवरात्रि कब है, शिवरात्रि की तिथि, मुहूर्त, सावन की शिवरात्रि का क्या महत्व है। सावन का महीना शुरू हो चुका है। यह मास भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। सावन में भगवान शिव की पूजा एवं जलाभिषेक का अत्यधिक महत्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर माह एक शिवरात्रि आती है, लेकिन इनमें फाल्गुन माह की महाशिवरात्रि और सावन के पवित्र माह की शिवरात्रि का अत्यधिक पौराणिक महत्व बताया गया है। सावन के महीने में विधिवत पूजा व व्रत करने से शिव जी बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। शिव की पूजा के लिए सबसे अच्छा व उत्तम समय श्रावण मास यानी सावन का महीना ही है। सावन में शिव के असंख्य भक्त सैकड़ों किलोमीटर की कांवड़ यात्रा करके गंगा जल लाकर शिवरात्रि के दिन गंगा जल से शिवलिंग का जलाभिषेक करते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम सावन माह की शिवरात्रि के महत्व एवं इससे जुड़ी पौराणिक कथा, पूजा मुहूर्त, तिथि के बारे में विस्तार पूर्वक जानते हैं। इस बार सावन में तीस नहीं उनसाठ दिन है, जिससे इस बार चार की बजाय आठ सोमवार की व्रत व उपासना की जाएगी। उन्नीस सालों में यह दुर्लभ संयोग बन रहा है। हिंदी कैलेंडर में इस वर्ष एक माह बढ़ गया है, जिसे अधिक मास कहते हैं। शिव भक्तों के लिए यह महीना अपना विशेष महत्व रखता है। भगवान शिव को प्रसन्न करने का इस बार दुर्लभ संयोग बन रहा है। इस बार सावन का महीना तीन जुलाई से प्रारंभ होकर इकतीस अगस्त तक रहेगा। हिंदू कैलेंडर पंचांग के अनुसार savan Shivratri हर साल सावन के महीने में कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है। इस बार यह पंद्रह जुलाई को मनाई जाएगी। इस दिन शिवलिंग का जलाभिषेक, रुद्राभिषेक करने से भगवान शिव शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। इस वर्ष savan Shivratri 15 जुलाई 2023 शनिवार के दिन है। चतुर्दशी दिनांक आरंभ 15 जुलाई शनिवार रात्रि ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट से होगा और इसका समापन 15 जुलाई 2023 शनिवार के दिन रात बारह बजकर चार मिनट पर होगा। शिवरात्रि की पूजा के चारों प्रहर का समय इस प्रकार रहेगा। प्रथम प्रहर पूजा का समय 15 जुलाई 2023 को शाम छः बजकर चौबीस से रात्रि नौ बजकर तीन मिनट तक रहेगा। रात्रि को द्वितीय प्रहर की पूजा का समय 15 जुलाई 2023 को रात्रि नौ बजकर तीन मिनट से ग्यारह बजकर तेईस मिनट रात्रि तक रहेगा। तीसरी पूजा का प्रहर का समय 16 जुलाई 2023 को रात्रि में ग्यारह तिरालीस से लेकर दो बजकर बाईस मिनट दोपहर तक रहेगा। वहीं रात्रि में चौथी प्रहर पूजा का समय 16 जुलाई 2023 को दो बजकर बाईस मिनट दोपहर से पाँच बजकर एक मिनट सुबह तक रहेगा। वहीं शिवरात्रि व्रत पारण का मुहूर्त 16 जुलाई 2023 को सुबह पाँच बजकर एक मिनट से लेकर रात्रि में तीन बजकर तीन मिनट तक रहेगा। अब हम जानते हैं savan Shivratri की पूजन विधि। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और शिव जी का ध्यान करके व्रत का संकल्प लें। शिवलिंग का घी, गंगा जल, दूध, शहद, शक्कर बन से पंचामृत से अभिषेक करें। गन्ने के रस से रुद्राभिषेक करें। इसके बाद शिवलिंग पर फूल, धतूरा, बेलपत्र, फल, सफ़ेद चंदन अर्पित करें और धूप व दीप जलाएं। शिव चालीसा, शिव अष्टक, शिव स्तुति और शिव पंचाक्षर स्तोत्र मंत्र का जाप करें। इसके बाद savan Shivratri की कथा सुनें और भगवान शिव की आरती करके प्रसाद अर्पित करें और सबको बांटें। शिवलिंग पर केतकी के फूल, कुमकुम, हल्दी अर्पित नहीं करना चाहिए। तांबे के पात्र से ही जल अर्पित करें। हो सके तो savan Shivratri के दिन आप भगवान शंकर के निमित्त शिव बाती को अवश्य प्रज्वलित करें। अब जानते हैं savan Shivratri का महत्व। savan Shivratri के दिन शिव की पूजा करने का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु सावन के महीने में योग निद्रा में जाते हैं तो सृष्टि का संचालन करने के लिए भगवान शिव उत्तरदायित्व संभाल लेते हैं। इसलिए सावन में शिव की पूजा महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन भगवान शिव का जलाभिषेक करने से जीवन में सौभाग्य Samriddhi प्राप्त होती है। व्यक्ति की सभी मुश्किलें समाप्त हो जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन व्रत रखने से, शिवलिंग पर जल चढ़ाने से और शिव की पूजा अर्चना विधि विधान के साथ करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। भगवान शिव स्वास्थ्य का, सौभाग्य का, सुख शांति का आशीर्वाद देते हैं। कहा जाता है कि इस दिन व्रत रखने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है और वैवाहिक जीवन की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। कुंवारी कन्याओं को शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। savan Shivratri की व्रत कथा हम अगले वीडियो में सुनेंगे। वीडियो अच्छा लगे और आपको यूज़फुल लगा हो, उपयोगी लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।